चीन से एक बड़ी खबर सामने आ रही है। जानकारी के अनुसार गांसु प्रांत में सोमवार देर रात भूकंप के तेज झटके ने सैकड़ों लोगों की जान ले ली है. रिक्टर स्केल पर भूकंप की तीव्रता 6.2 डिग्री मापी गई. चीन भूकंप नेटवर्क केंद्र ने भूकंप को लेकर बताया कि सोमवार देर रात 23:59 पर उत्तर पश्चिमी चीन के गांसु प्रांत में तेज भूकंप के झटके महसूस किए गए. चीन की सरकारी मीडिया रिपोर्ट की माने तो गांसु और किंघई प्रांतों में 6.2 की तीव्रता के साथ भूकंप की वजह से कम से कम 111 लोगों की जान गई है. वहीं 230 से अधिक लोग घायल हुए हैं. इलाके में तेजी से राहत बचाव कार्य जारी है. मृतकों की संख्या बढ़ सकती है. हालांकि न्यूज एजेंसी एएनआई ने जो खबर दी है उसके अनुसार अब तक भूकंप में 95 लोगों की जान गई है. गांसु के प्रांतीय आपातकालीन प्रबंधक विभाग की ओर से भूकंप को लेकर जो जानकारी दी गई है इसके अनुसार भूकंप की तीव्रता इतनी तेज रही कि कई इमारतें भूकंप के झटकों की वजह से ध्वस्त हो गई. चीन की सरकारी मीडिया रिपोर्ट की माने तो गांसु और किंघई प्रांतों में 6.2 की तीव्रता के साथ भूकंप में कम से कम 111 लोगों की जान गई है. मीडिया रिपोर्ट्स के अनुसार भूकंप से सबसे ज्यादा नुकसान काउंटी और डियाओजी के साथ साथ किंघई प्रांत में हुआ है. यहाँ कई इमारतें ध्वस्त हो गई, जिसके मलबे के नीचे लोग दब गए. यहाँ राहत बचाव कार्य तेजी से जारी है. सीईएनसी ने बताया है कि भूकंप का केंद्र 10 किलोमीटर की गहराई पर 35.7 डिग्री उत्तरी अक्षांश और 102.79 डिग्री पूर्वी देशांतर था.
Prabhat Khabar.com, विश्वास वही, रफ्तार नहीं।